श्री गणेशाय नमः। माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। मित्रों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल में जिसका नाम है Palm Blog. चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मित्रों, आपको बहुत अच्छी जानकारियाँ इस पे मिलेंगी ज्योतिष, अध्यात्म, जीवन के निचोड़ की, और ऐसा सार मिलेगा जिसको आप देख देख कर, सुन कर, समझ कर अपना जीवन निश्चित ही अच्छा कर पाएंगे। मित्रों, आज का वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है क्योंकि आज हम ब्रह्मांड के अस्तित्व की बात करेंगे। आज हम बात करेंगे धातु अक्षर ओम की। ओम ये भगवान शिव का मंत्र है। ओम, ओम को किस प्रकार बोलना चाहिए और ओम क्या है, ये हम आज इस वीडियो में जानेंगे। तो सबसे पहले ओम क्या है उस, उस संबंध में हम बात करेंगे और उसके बाद हम बात करेंगे ओम का उच्चारण किस प्रकार करना चाहिए। तो प्रारंभ करता हूँ। श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नम नमस्तुभ्यम, ओम नमः शिवाय, जय भवानी माता। ओम, ओम अक्षर जो मंत्र के पहले लगता है, ओम शक्ति क्या है इसको विस्तृत करते हैं मित्रों। ओम, आप लोगों ने भी कई बार बहुत सारी चीज़ें ओम के बारे में पढ़ा है कि ओम में दस हज़ार से भी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होती है। ओम बोलने से इसमें दस हज़ार से ज़्यादा ध्वनि की फ्रीक्वेंसी है, आवृत्ति है। दस हज़ार तरह तरह की अलग-अलग आवृत्ति और अलग-अलग पैटर्न इसके अंदर हमें झलकते हैं। ओम, और ओम शांति का स्वरूप भी है, ओम विकास का स्वरूप है, ओम कल्याण का नाम है। इसमें दस हज़ार से ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होती है। ओम कल्याणकारी है, ओम शांति है। ओम ही शिव है, शिव ही ओम है। सत्यम शिवम सुंदरम ओम है और ओम ही सत्यम शिवम सुंदरम है। मित्रों, आपको ये जानकर बहुत आश्चर्य होगा कि अभी तक जो ओम को हम समझते थे वो दूसरा और तीसरा, चौथा, पांचवा उसका अर्थ हम समझे हैं, लेकिन प्रथम रूप से ओम का क्या अर्थ है आप इस वीडियो में जानेंगे। मित्रों, ओम वो शक्ति है। ये शक्ति क्या है? ये भगवान शिव की शक्ति है। ओम शिव भगवान की समस्त शक्ति धातु मंत्र ओम में समाहित है। मेरे वीडियो को बहुत गहनता से सुनिए मित्रों, और इस वीडियो के बाद आपके मन में जो अलग अलग तरीके के मैल है, जो आध्यात्मिक मैल इकट्ठा हो जाता है, उससे छुट्टी मिल जाएगी और आप भगवान शिव की सत्ता को प्राप्त कर पाएंगे। ओम को समझिए मित्रों, ओम क्या है? ओम है शिव शक्ति जो भगवान राम को वरित की गई है। भगवान राम, राम का नाम और के राम का नाम केवल लेने से ये भुवनेश्वरी इफ़ेक्ट क्रिएट करता है आपके परिवार में, आप, आपके व्यक्तित्व में, आपके प्रायोजन में। अब सुनिए खास बात, ओम भगवान शिव की केंद्रित शक्तियां हैं और समस्त शक्तियां इसी की ओर इंगित होती हैं। ये शक्ति भगवान भोलेनाथ महाकाल भगवान ने भगवान राम को बाण के रूप में दी थी। ओम का जो सही मतलब है मित्रों, वो होता है भगवान शिव की शक्ति जो राम बाण के रूप में भगवान राम को प्राप्त हुई। भगवान राम के जो बाण हैं, राम बाण, जिसका वो संधान करते हैं दुष्टों को मिटाने के लिए, उस तीर की नोक पर ओम शक्ति केंद्रित होती है मित्रों। और जब भगवान राम जिस बाण को छोड़ते हैं, जिसको कहा जाता है राम बाण, तो राम बाण की नोक पर ओम लगा होता है। आज हम मित्रों इस वीडियो में जान रहे हैं ओम का प्रथम मतलब, ओम का प्रथम आशय, ओम का प्रथम मीनिंग क्या है। ओम, ओम है भगवान शिव की शक्ति जो भगवान राम को वरित की गई है, जिसने भगवान राम ने अपने धनुष की नोक पर लगाया है। और जब वो राम बाण चलाते हैं तो ओम की शक्ति उस बाण की नोक पर चलती है। एक चौपाई मुझे याद आ रही है रामायण की, जय गिरी चरण देव हनुमंता। अब आप देखिए ओम की, ओम की क्या ताकत को डिफाइन किया गया है। बाण शक्ति राम बाण की जो उनकी नोक पर रहती है, उसी प्रकार हनुमान की चाल है, उसको चाल के साथ कंपेयर किया गया है। चौपाई सुनिए, जही गिरी चरण देव हनुमंता, चले सोगा पाताल तुरंता। सीता माता का पता लगाने के लिए जब हनुमान जी चले, जय गिरी चरण देव हनुमंता, और जिस पर्वत पर वो पैर रखकर उछलते थे, जय ही गिरी चरण देव हनुमंता, चले सोगा पाताल तुरंता, वो पर्वत पाताल में धंस जाया करता था।
जेहि गिरि चरण देव हनुमंता, चले सोगा पाताल तुरंता, जिमी अमोघ रघुपति कर बाना एहि भांति चले हनुमाना, जिमी अमोघ रघुपति कर बाना एहि भांति चले हनुमाना। जैसे भगवान राम का तीर जब छूटता है उनके हाथ से संधान किया हुआ अमोघ बाण, और जिस तरीके से वो आगे हवा को काटते हुए अपने लक्ष्य की ओर बढ़ता है और लक्ष्य को नष्ट करके वापस उनके हाथ में आ जाता है, उसी प्रकार हनुमान भी चलते हैं। इसीलिए चौपाई बनी, जय गिरी चरण देव हनुमंता, चले सोगा पाताल तुरंता, जिमी अमोघ रघुपति करबाना ऐही भांति चले हनुमाना। दूसरी चौपाई सुनिए, चले पवन की चाल कपीसा, देखत भालू आकाश महेशा। और जब भगवान हनुमान राम बाण की स्पीड से, उस गति से चलते हैं अपने लक्ष्य की ओर, तो उनकी तरफ भगवान महाकाल भी देखते हैं। है ना मित्रों, कितनी अच्छी बात। और जब भगवान राम का बाण चलता है जिसकी नोक पर ओम शक्ति लगी हुई है, मित्रों ये वीडियो को देखिए, जिस पर नोक के, जिस जिस बाण पर नो, जिस बाण पर ओम की शक्ति लगी हुई है उसे हम कहते हैं राम बाण। मित्रों ओम जो है, आज आप सब भूल जाइए अभी तक आपने जो पढ़ा था, और मैं इस बात को लेकर हर विद्वान से बहस कर सकता हूँ, क्योंकि जो सत्य है वही शिव है, जो शिव है वही सत्य है। सत्यम शिवम सुंदरम। भगवान महाकाल ने ओम की शक्ति भगवान राम को प्रदान करी, जो उनके बाण पर लगी हुई है, उसे ही कहते हैं ओम। आज आपको स्पष्ट हुआ मित्रों इस वीडियो के माध्यम से कि ओम क्या है। ओम है राम को वरित की हुई शक्ति ओम, जो उनके बाण की नोक पर रहती है। ओम का एक अर्थ हनुमान भी हैं, क्योंकि हनुमान भी उसी गति से चलते हैं जिस गति से राम बाण अपने लक्ष्य की ओर चलता है, उसे नष्ट करता है और उसे वापस उनके हाथ में आ जाता है। ओम जो है मित्रों वो है राम बाण, राम का आयुध राम बाण, उसे ही ओम कहा गया है। मित्रों ओम के जितने मतलब आपने समझे थे वो दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे, आठवें मतलब है, लेकिन पहला मतलब है भगवान राम के बाण की नोक पर बैठी हुई शक्ति ओम है। अब ये करती क्या है इसे हम समझते हैं। ओम करता क्या है? ये शक्ति भगवान शिव ने ओम को दी, ओम के रूप में भगवान शिव को वरित करी। अब ये शक्ति करती क्या है?
ये शक्ति जो है वो ऊर्जा में विस्फोट करती है, किसी ऊर्जा में विस्फोट करती है और उसे तत्व बनाती है। इस इस समीकरण को भी आज हम इसी वीडियो में समझेंगे। ऊर्जा में विस्फोट करना और उससे तत्व बनाना। अब ये क्या चीज़ है, इसे हम समझेंगे। किसी ऊर्जा में ऐसा कहा जाता है कि ब्रह्मांड में सबसे पहले एक शक्ति, एक पुंज था, उसमें किसी ने विस्फोट किया और उससे पदार्थ बन गया। तो एनर्जी से कैसे पदार्थ बनता है वो आप समझिए। पदार्थ से एनर्जी हमने देखी है। उदाहरण के स्वरूप यदि मैंने एक माचिस को जलाया तो उसमें जो तत्व था वो जल गया और उसकी बन गई ऊर्जा। क्या हम उस ऊर्जा को इकट्ठा कर कर फिर से माचिस की तीली बना सकते हैं? यह हमारे सोचने में थोड़ा सा कठिन है, लेकिन मित्रों, जब ऊर्जा तत्व बनती है, पदार्थ बनती है, तो संपन्नता आती है और लक्ष्मी आती है। जैसे हरे ग्रीन प्लांट्स, हरे पेड़ क्या करते हैं? फोटोसिंथेसिस, आपने देखा, फोटोसिंथेसिस को प्रमाणित करने वाली शक्ति ओम है। ओम शक्ति से ही फोटोसिंथेसिस होता है, जिसे हम कहते हैं प्रकाश संश्लेषण। क्या होता है इसे और मैं विस्तार करता हूँ। हरे पौधे जो होते हैं वो क्या करते हैं, सूर्य की ऊर्जा को ग्रहण करते हैं और उस ऊर्जा से बढ़ जाते हैं। अब बढ़ गए तो जड़ मोटी हो गई, उसके अंदर फल लग गए, उसके अंदर पत्ती लग गई, तो हुआ क्या, ऊर्जा जो थी वो एक ठोस पदार्थ में परिणत हो गई। जब ये हरे प्लांट्स किसी ऊर्जा को सोख कर अपना आकार बढ़ाते हैं और फल के रूप में हमें, ऊर्जा के रूप में हमें खाद्य पदार्थ मिलते हैं, ऊर्जा पदार्थ में चेंज हो जाती है। मित्रों, ऊर्जा को पदार्थ में चेंज करना हम मनुष्यों के लिए कठिन है। आपने स्विट्ज़रलैंड में देखा, जो बोसॉन पार्टिकल वैज्ञानिक ढूंढ रहे हैं वो ऊर्जा को पदार्थ के रूप में कर रहे हैं, कन्वर्ट, ट्रांसफॉर्म होती है उनसे, लेकिन कुछ अरब मिली सेकेंड में होती है। अभी हम वो नहीं कर पाए हैं, जबकि हरे पेड़ 25 डिग्री पे ऊर्जा को पदार्थ में बदल देते हैं। वही शक्ति है ओम, जो भगवान राम के बाण पर बैठती है। ओम का अर्थ है आसपास की ऊर्जा को पदार्थ में बदल देना, और वो पदार्थ जो होते हैं वो लक्ष्मी का स्वरूप होते हैं, जिससे हमारा जीवन अच्छा होता है। मित्रों, ओम जो है वो है ऊर्जा को पदार्थ में बदलने का राम बाण है ना मित्रों। ये कितनी अच्छी बात।
ये हम भारत के लोग नहीं जानते हैं, लेकिन जो गूगल में बैठे हुए विदेशी लोग हैं, उनको मालूम है कि राम शक्ति ओम है। और जब ओम की शक्ति राम के बाण से छूट के ऊर्जा में विस्फोट करती है तो ये ब्रह्मांड का निर्माण होता है, जिसे हम पदार्थ कहते हैं। ओम भगवान राम का आयुध है। अब एक बात हम करते हैं कि हम मंत्रों में ओम क्यों लगाते हैं। ओम लगाने से ऊर्जा पदार्थ में बदल जाती है। ओम एक नाभिकीय विस्फोट है। दूसरा, तीसरा, चौथा मतलब आप बाद में समझ लेना। ओम एक मंत्र के आगे लगा देने से उस मंत्र में बारूद लग जाती है और वो मंत्र एक विस्फोटक मंत्र हो जाता है। ओम गम गणपते नमः। अब जब गणपति के आगे आपने ओम लगाया तो गणपति की ऊर्जा में विस्फोट हुआ और ओम बन गया पदार्थ, जिसे आप लक्ष्मी के रूप में ग्रहण करते हैं। ओम आसान चीज़ नहीं है मित्रों। इस वीडियो के माध्यम से आज आपने जाना कि ओम क्या है। और मित्रों, मैं ये जो बातें आपसे कर रहा हूँ, मेरे रोंगटे खड़े हो गए हैं। ओम आसान नहीं है। ओम जितने भी लोगों ने व्याख्या करी है वो दूसरी, तीसरी, चौथी है। पहली है राम शक्ति, जो उनके बाण पर रहती है, ऊर्जा में विस्फोट करती है और पदार्थ को पदार्थ में बदल देती है, जो हमें संपत्ति के रूप में प्राप्त होता है। मंत्रों के आगे ओम लगा हुआ है क्योंकि एक नाभिकीय विस्फोट है। आप उस मंत्र का विस्फोट करते हैं, हल्का मत समझिए ओम की ताकत को। आज आप इस वीडियो को जब सुन रहे होंगे तो आपके भी रोंगटे खड़े हो गए होंगे मित्रों, ये बात निश्चित है। ओ ओम का उच्चारण मित्रों दस सेकंड का होना चाहिए। साढ़े सात जो सेकंड है पहले के, उसमें ओ का उच्चारण हो और आखिरी के जो ढाई सेकंड बचेंगे उसमें माँ पे क्लोज करिए। ओम दस सेकंड का होना चाहिए। जिस दिन आप इसे समझ जाएंगे और अपने मनोहर काल में इस उच्चारण को दस सेकंड का कर लेंगे, आपके जैसा कोई व्यक्ति नहीं होगा। मेरा इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। भले ही आज आप मेरे वीडियो को सब्सक्राइब ना करें मित्रों, मुझे इस चीज़ का इल्म नहीं है, लेकिन आपने मेरा वीडियो सुना और ओम के असली मतलब को समझ पाए, ये खास है हमारे लिए। ओम नमः शिवाय। ओम गिरिजापति भवानी शंकर भगवान, नंदी भगवान, श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम।